Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज के वीडियो में मैं आपको अफगानी सलवार की कटिंग बताऊंगी, जो कि मैं पेपर पे करके बताऊंगी। और पिछली वीडियो में मैंने आपको थ्योरी में समझाया था कि इस सलवार की कटिंग आप किस तरीके से कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, ये बहुत इजी सलवार की कटिंग होती है, आप एक ही बार में इसको सीख कर कट कर सकते हैं। तो चलते हैं, आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। तो चलते हैं, जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये पिछले जो वीडियो थी उसमें मैंने डायग्राम के थ्रू आपको समझाया था, इसमें मैंने कुछ नाप लिया था। और फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है उसमें मैं आपको सेंटीमीटर के हिसाब से बताऊंगी, क्योंकि मैं एक न्यूज़पेपर पे कटिंग करके आपको बता रही हूँ। नेक्स्ट वीडियो जो होगी उसमें मैं पेपर पे नहीं करूँगी, कपड़े पे कटिंग करके आपको बताऊँगी कि किस तरीके से आप इसको कट कर सकते हैं। तो चलते हैं, नाप पे पहले ध्यान दे लेते हैं। जो अफगानी सलवार है उसमें हमें चार जो नाप होते हैं उसकी ज़रूरत हमें बहुत होती है, जैसे कि लंबाई, कमर का नाप और हिप का नाप, मोहरी। इस तरीके से हमारे पास चार नाप हो जाते हैं और इसी नाप से हमें अफगानी सलवार की कटिंग करनी है। तो पहले हम पेपर पे मार्क कर लेते हैं। अब इस तरीके का मैंने पेपर लिया है जिसकी लंबाई मैं आपको बता देती हूँ। इसकी जो चौड़ाई है वो है 35 इंच और इसकी जो लंबाई है ये 41 इंच है। तो इसको मैं डबल पार्ट में रख रही हूँ फ्रेंड। जो भी हमारा कपड़ा आता है इसी तरीके से आता है, पर वो लेंथ में होता है और ये पेपर छोटा है, तो इस तरीके से मैं इसको डबल में रख रही हूँ। ये एक फोल्ड हमारा इस तरीके से होगा और जो सेकंड फोल्ड होगा वो इस तरीके से होगा। कुछ इस तरीके से हमें इसकी फोर फोल्ड मिल जाएगी। जैसे कि एक फोल्ड हमारा ये हो गया यहाँ से यहाँ, और सेकंड जो फोल्ड है वो यहाँ से यहाँ हो गया। तो इस तरीके से हमें चार पार्ट इसके मिल जाते हैं। देखिए, एक, एक, दो, तीन और ये चार, इस तरीके से। अब जो हमें इसे मार्क लगाना है तो हमें इसको बंद वाली साइड से खुली वाली साइड में हमें निशान लगाना है। तो जैसा कि मैंने डायग्राम में बता रखा है, ये हमारा फोल्डेड साइड है। तो सबसे पहले हम इसमें तीन इंच का मार्क लगाएंगे। जो तीन इंच होगा ये मैंने बताया है कि इलास्टिक के लिए हम मार्क लगाएंगे इस तरीके से। यहाँ ये तीन आ रहा है, यहाँ पर हम एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। ये तो हो गया हमारे इलास्टिक के लिए।
इसका जो सेकंड मार्क होगा वो होगा जो हिप का नाप होगा हमारा, वही इसमें हम निशान लगाएंगे। तो इसको हमें निकालने का जो फार्मूला था वो मैंने बताया था, जैसे कि जो भी हमारे शलवार की हिप साइज़ है, हिप साइज़ को हमें क्या करना है, 4 से डिवाइड कर देना है और जो भी नंबर आता है यही हमारा यहाँ पर कमर का माप निकल आता है। तो इस तरीके से हमने जब निकाला था फार्मूले के थ्रू तो ये आया था 8.5 इंच। तो इस तरीके से हम यहाँ पर निशान लगाएंगे 8.5 इंच पर। इस तरीके से हमने यहाँ पर 8.5 का निशान लगाया है और यही हमारा हिप का साइज़ होगा और यही हमारा आसन का नाप होगा। तो आसन में भी हमें इस तरीके से 8.5 इंच मार्क लगाना है। इस तरीके से आप देख रहे हैं फ्रेंड्स। और इसको हम एक बॉक्स की तरह ड्रॉ कर लेंगे, जैसे कि ये 8.5 इंच हमारा ये हो गया, 8.5 इंच हमारा ये हो गया। उसके बाद से हमें जो आसन में लूजिंग देनी होती है वो कम से कम 2 से 2.5 इंच की हमें लूजिंग देनी है। तो यहाँ पर मैं लगा रही हूँ 2 इंच की लूजिंग। आसन में एक राउंड का शेप देना है इस तरीके से। और उसके बाद से थोड़ा और मार्जिन के लिए हमें चाहिए इसमें 1.5 इंच, तो 1.5 इंच हम और जोड़ देंगे इस तरीके से। जैसे कि आप डायग्राम में देख पा रहे हैं, यहाँ मैंने 2.5 किया है, आप चाहें तो इसे 2 इंच भी कर सकते हैं और वो साइज़ के अकॉर्डिंग है, और यहाँ पर 2 इंच भी कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पर हमने एक निशान ड्रॉ कर लिया है और एक हम यहाँ पर राउंड सा शेप लगाएंगे हल्का सा। ये तो हो गया हमारे आसन का निशान। अब अब हम आते हैं थाई पर। जो थाई है वो भी हमारी 8.5 यहाँ पर आ रही है, इसी तरीके से 8.5 यहाँ पर भी आना है और 2 इंच हमें यहाँ पर लूजिंग लेनी है, तो इसमें ये हमारा ऐड हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने यहाँ पर नापा तो ये भी हमारा 8.5 इंच यहाँ से यहाँ आ रहा है। तो इस तरीके से ये बॉक्स तैयार हो जाता है। तो ये हमारा यहाँ पर हमारी जो कमर है, कमर का नाप है, ये थाई का निशान है और ये आसन का। तो एक फार्मूले से आप इन सब का नाप निकाल सकते हैं। नेक्स्ट जो स्टेप है इसका, नेक्स्ट स्टेप करने के लिए इसमें हमें लंबाई लेनी है। लंबाई में हमेशा ये ध्यान रखना है कि जो हमारा 3 इंच है, ये जो हमने इलास्टिक के लिए लिया है, इसको हमें छोड़ देना है। 3 इंच हमें छोड़कर और जो भी हमारी लंबाई है, लंबाई इसमें देखिए आप, लंबाई हमारी आ रही है 38 इंच। तो 38 इंच में हम 1 को माइनस कर देंगे क्योंकि नीचे हमें मोहरी भी लगानी है, तो 1 इंच हम कम करके ही निशान लगाएंगे। तो और 3 इंच यहाँ से हम छोड़ देंगे इस तरीके से।
ये आ जाएगा थर्टी सेवन इंच। यहाँ से यहाँ ये लंबाई का हो गया फ्रेंड। उसके बाद से हम लगाएंगे मोहरी का निशान। जो मोहरी हम लगाएंगे तो मोहरी जो है हमारी वो हो रही है सिक्स इंच। तो सिक्स इंच का हमें इसमें डबल करके लगाना है। सिक्स इंच का हो जाएगा डबल, ट्वेल्व इंच हो जाएगा और ट्वेल्व में हम वन प्लस कर देंगे तो ये थर्टीन इंच हो जाएगा। तो थर्टीन इंच हमें टोटल यहाँ से यहाँ से यहाँ तक थर्टीन इंच पर हमें निशान लगाना है। ये हो गया हमारी मोहरी का निशान। इस तरीके से हमने यहाँ पर आसन का लगा दिया, फिर ये लंबाई लग गई, उसके बाद ये हमारी मोहरी का निशान हो गया। अब हम इसे एक शेप देते हैं, राउंड सा हल्का हल्का शेप दे देंगे। अगर आपके पास लेग शेपर है तो आप कपड़े पे रख के इसे लेग, लेग शेपर से निशान लगा सकते हैं, नहीं तो हल्का सा आप इसको डॉट डॉट करके और इसको एक शेप देते जाएंगे। कुछ इस तरीके से इसकी शेप होगी फ्रेंड। और यहाँ जो आपको ज़्यादा दिख रहा है, यहाँ पर हमें क्या करना है, ये जो अफगानी सलवार होती है नीचे से इसमें प्लेट पड़ती है, तो जो सिक्स इंच का हमें मोहरी चाहिए, सिक्स इंच की इसमें प्लेट पड़ जाएगी। वन वन इंच की हम जो भी प्लेट डालेंगे, सिक्स इंच की इसमें मोहरी तैयार हो जाएगी। चलिए अब इसको मैं कट कर लेती हूँ। इस तरीके से ये हमारे अफगानी सलवार की कटिंग हो जाती है। और इसके दोनों पार्ट्स को हम इस तरीके से अलग-अलग निकाल के और फिर इसके आसन को हम जोड़ते हैं तो इसका लुक कुछ इस तरीके से हो जाता है। इन दोनों आसनों को आपस में जोड़ देना है। सिर्फ आसन को आप जोड़ेंगे तो इसका जो लुक होगा वो अफगानी सलवार की तरह आ जाएगा। ओके फ्रेंड्स, मैंने जिस तरीके से डायग्राम में आपको समझाया था उसी तरीके से मैंने पेपर पे कट करके आपको बताया है कि आपको इसको किस तरीके से कट करना है। और जो नेक्स्ट वीडियो है वो मैं आपको कपड़े पे बताऊंगी कि आप किस तरीके से इसे कट करके बना सकते हैं। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी आ, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और मेरी वीडियो अगर आप, आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करिएगा। तो बने रहिएगा मेरे चैनल के साथ, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Thanks for watching.